जिस ढंग से एक बच्चा स्कूल जाता है, हाजिरी लगवाता है, वो पढ़े ना पढ़े, पर अध्यापक उसे कभी ग्यारह हज़ार नहीं करता। दोस्तों, पूरा इसी ढंग से आप भी विश्वास समझ के अपनी ज़िंदगी के आखिरी स्कूल समझकर पूजा पाठ करें, चाहे आपके पीर पैगंबर गुरुजी आएँ या ना आएँ, उनके स्कूल में आपकी हाजिरी लग चुकी है या लग रही है। आप पास हों या ना हों, परंतु अंतिम समय आपके गुरुजी आपके पास पक्का आएँगे और आपकी संभाल करेंगे कि ये मेरा बच्चा है, मेरा शिष्य है। मेरी आज की कहानी इस प्रकार है। एक संत महात्मा जी पचास साल से एक ही जगह बैठकर भजन बंदगी भगवान जी का ध्यान कर रहा था। एक दिन आकाशवाणी हुई और खुदा से आवाज़ आई कि हे महात्मा, तू पचास साल से भक्ति कर रहा है, लेकिन तेरी भक्ति स्वीकार नहीं। संत के साथ बैठने वाले दूसरे आदमियों को बहुत दुख हुआ कि ये बाबा पचास साल से भजन बंदगी कर रहा है और इसकी भक्ति कबूल नहीं हुई। खुदा, ये तेरा न्याय कैसा है? लेकिन वो संत दुखी होने की बजाय खुशी से नाचने लगा कि मेरी पचास साल की भजन बंदगी कबूल नहीं हुई, पर मेरे अल्लाह भगवान को ये पता चल गया कि मेरा बच्चा पचास साल से भजन बंदगी कर रहा है। सो साध संगत जी, हमें भी अपनी ड्यूटी समझ के भगवान जी का भजन सिमरन करना चाहिए, फल मिले ना मिले, क्योंकि सतगुरु को ये पता है कि मेरा बच्चा शिष्य मेहनत कर रहा है, इसलिए फल ज़रूर मिलेगा।